आप जैसों को दिखाने के लिए।
एक वक्त था जब खून को गंदा बोल करके उसे बहा देना मॉडर्न मेडिसिन की पहचान थी।
खून खराब होने से होता है, बॉडी पेन जो होता है खून खराब होने से होता है।
आज ये दलील हम हर जगह सुनते हैं मॉडर्न मेडिसिन के अलावा कि आपका खून गंदा है और उसको बहा देना चाहिए।
काम ये पुश्तैनी हमारे ग्रैंडफादर किया करते। सर्विसिंग होती है ना, ये बॉडी सर्विस सेंटर।
कुछ लोग उसे ब्लेड से काट करके बहा दे रहे हैं और कुछ लोग जोंक के ज़रिए आपका खून निकलवाने की कोशिश करते हैं। लेकिन हमने ध्यान दिया है कि ये सटीक जानकारी नहीं है। आपको केवल और केवल कहा जा रहा है खून गंदा है। आपका अगला सवाल होना चाहिए कि क्या है वो गंदगी, पर उसके लिए आपको सटीक जानकारी चाहिए होगी। प्लाज्मा, डब्ल्यूबीसी, आरबीसी, प्लेटलेट, कौन कौन से प्रोटीन है आपके ब्लड में, और ये जानकारी मॉडर्न science के पास है, पैरेलल मेडिसिन के पास नहीं। ऐसा नहीं है कि लोगों ने सवाल नहीं पूछे, जिन लोगों ने वो सवाल पूछे वही आज लेटेस्ट जो मॉडर्न मेडिसिन है वो कर रहे हैं। मॉडर्न मेडिसिन या science कोई इवॉल्व या टर्मिनल चीज़ नहीं है कि अब जितना इवॉल्व होना था हो गई। It's a continuous process. एक वक्त था जब लोग दिमाग की परेशानी लेकर के आते थे तो हम मॉडर्न मेडिसिन वाले दिमाग को ऐसे चम्मच से निकाल देते थे और उसको हमने नोबेल प्राइज़ तक दे दिया। खून को गंदा बोल करके उसको बहा देना, ब्लड लेटिंग जो मॉडर्न मेडिसिन की पहचान थी, आज वो बाकी पैरेलल मेडिसिन के अंदर में आपको नज़र आएगी। जैसे जैसे people are getting more aware, brain की जो प्रॉब्लम्स हैं वो धीरे, ऐसा नहीं है कि पहले ये प्रॉब्लम्स नहीं हुआ करती थी लोगों के पास, जस्ट because के स्ट्रेस, एंग्जाइटी, डिप्रेशन, ये सारी शब्दावली, ये वोकेबलरी नहीं थी, इसका मतलब ये नहीं है कि लोग परेशान नहीं हुआ करते थे। लेकिन अब उसका इलाज भी तो क्या ही है कि भाई आप ज़्यादा ज़्यादा आप, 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 आपको मालूम है ना कि आज की तारीख में क्या, अच्छा साइकोलॉजिस्ट के पास जा सकते हैं, साइकाइट्रिस्ट के पास जा सकते हैं, अलग-अलग एन जी ओज़ हैं, फाउंडेशन हैं, वहाँ पर बात कर सकते हैं। पहले न, आज भी बहुत सारे मामलों में ये जानकारी नहीं है बहरहाल। लेकिन आज की तारीख में अगर कोई आए और आप डॉक्टर के पास जाएं, साइकाइट्रिस्ट के पास जाएं और बोलें कि ऐसे ऐसे तकलीफ़ है मुझे, मेंटल स्ट्रेस रहता है, ये होता है, वो होता है, मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक छोटा सा ऑपरेशन करेंगे, यहाँ से डालेंगे ऐसे सुआ और ऐसे नाक के ज़रिए घां करके ऐसे हिला देंगे, यहाँ पे आपका जो ब्रेन होगा वो सारा का सारा उसको पिघला देंगे और निकाल देंगे, बॉडी से बाहर निकाल देंगे, एकदम मस्त हो जाएंगे आप। आप बोलेंगे कि पहले तो इस डॉक्टर को जो है <laughs> थाने में बंद कराओ। और यही हो रहा था, ऐसा नहीं है दो चार लोगों पे हो गया ये ऑपरेशन। ये ब्रेन लोबोक्टमी जो ऑपरेशन है वो हज़ारों लोगों पे हुआ, पचास हज़ार से तो ऊपर का हुआ ही होगा। और इंटरेस्टिंगली ना हमने इस बंदे को नोबेल प्राइज़ भी दे दिया था। तो ये बात भाई समझने वाली है कि ज़रूरी नहीं है कि आज की तारीख में अगर कोई काम हो रहा है तो वो बेहतरीन ही हो रहा होगा। मतलब कि we are at the like at the forefront of modern medicine up until now, कि भाई क्योंकि हम समय ही 2024 चल रहा है, भविष्य का समय देखा नहीं गया है, तो इसलिए 1950 से लेकर के 2024 तक में तो 2024 में ही सबसे बेहतरीन मेडिसिन मॉडर्न मेडिसिन है ना। लेकिन जैसे जैसे समय अब 15-20 साल आगे बढ़ेगा, 100 साल आगे बढ़ेगा, फिर हम पलट करके देखेंगे कि यार मालूम है 2024 में ऐसे ऐसे ये हो जाता था कि कैंसर के लिए बंदे को चढ़ा रहे भाई साहब कुछ भी उल्टा सीधा कैंसर हो गया, रेडिएशन से बताओ उसका टिश्यू को मारा करते थे उस टाइम पर, मतलब वेरी मच, क्योंकि उस टाइम तक हमारे पास इतनी बेहतरीन सटीक प्रोसेस आ जाएगा कि जो आज की तारीख में कैंसर का थोड़ा सा जनरलाइज्ड जो इलाज होता है, यहाँ तक कि ये भी बोला करेंगे लोग, हो सकता है कि भाई क्योंकि पर्सनलाइज्ड मेडिसिन आ जाएगी तो बोलेंगे अब भाई कोई भी बंदा कुछ छः सौ एम जी की गोली खा रहा है, यूँ ही खा रहा है। <laughs> तो आ, कोई उसका वेट गेन करके, कोई रिलेटिव मास करके उसके पर्सनलाइज्ड मेडिसिन नहीं हुआ करती थी एक ज़माने में, क्योंकि हम अपने आप को भविष्य की नज़रों से नहीं देख सकते ना, हम पुराने लोगों को जज कर लेते हैं आज की नज़रों से, लेकिन इसी तरीके से आज की, आज के वक्त में हमारे जो बच्चे हैं वो हमें जज किया करा करेंगे। और ये केवल और केवल बात मेडिसिन की नहीं, ये बात हर चीज़ के ऊपर लागू होती है कि जैसे कि आज की तारीख में अगर आप, मैं आपसे पूछूँ कि भाई क्या था ऐसा सौ साल पहले के, दो सौ साल पहले की, जो आप बोलते हैं कि यार ऐसा कैसे, मतलब आप बंदे के सामने काम हो रहा है कैसे हो जाएगा, तो चाहे वो सती प्रथा हो, चाहे वो आपका कह लीजिए कि गुलाम रखना हो, है ना, कितना कॉमन है, पॉपुलर वो तो है कि गुलाम आप कि व्यक्ति आदमी आदमी को गुलाम करके रख सकता है। आज बोलेंगे यार लोगों में दिमाग नहीं था क्या, लेकिन आज की तारीख हो सकता है कि आज से दो सौ साल के बाद जा कर के लोग बोले अबे मालूम है उस टाइम पर आदमी ना एक आदमी को खींचता था भाई, मतलब रिक्शा चलाते थे लोग, आदमी आदमी का वजन उठाता था, कितनी बुरी बात है मालूम। तो वो चीज़ हर चीज़ में एप्लीकेबल होगी, क्योंकि सही गलत तो कुछ होता नहीं है, जो उस वक्त उस समाज के उस समय के लोग ज़्यादातर लोग मानते हैं वो सही होता है। आजकल के लोग जो भी मान रहे होंगे आज से 200 साल के बाद कुछ भी वो बदलेगा तो ज़रूर ना, कुछ ना कुछ तो बदलाव आएगा ना, और जब वो बदलाव आएगा तो लोग उसके हिसाब से हमारे आज के समय को जज करेंगे और बोलेंगे लोगों में इतना भी तमीज़ नहीं था या इतना भी दिमाग नहीं था। पहले जाकर के लोग जिसके पास ताकत होती थी वो किसी के भी घर में जाकर के लूट सकता था, लूटते थे लोग। आज बोलेंगे आप ये तो मॉरल नहीं है, ये तो मॉरल नहीं है, आप कैसे मुझे थप्पड़ मार, प्लीज़ थप्पड़ मत मारिए मुझे तो। <laughs> ठीक है, मतलब <laughs> आ, गोरा रंग वाला चाहे हो तो किसी दो सौ दो सौ साल के बाद में जाकर ला जाकर के लोग ये भी बोलेंगे कि भाई भाई उस टाइम पर लोगों को क्या भाई भाई क्रीम लगा, भाई एसिड एसिड लगा लेते थे लोग, हाँ मतलब ख़तरनाक क्रीम्स लगा लेते थे आसान भाषा में, जो स्किन को नुकसान भी कर सकते हैं, लेकिन लोग गोरा होने के लिए इतना ज़्यादा पागल हुआ कर, किया करते थे। जो इनके केसेस हैं, जो हम बात कर रहे हैं ब्लड लेटिंग वाला जो कॉन्सेप्ट है, वो एक ज़माने में मॉडर्न मेडिसिन के सबसे फोर फ्रंट पे वो काम हुआ, हुआ होता था कि भाई ब्लड गंदा है आपका, ब्लड गंदा है आपका, और उसको सही करते हैं, चलो निकालते हैं। और ये मालूम है कि यही देख करके जो सैमुअल भाई साहब जिन्होंने पूरी की पूरी होम्योपैथी लिखी है, एक ही बंदा है, एक ही व्यक्ति विशेष है जिन्होंने पूरी की पूरी होम्योपैथी लिख रखी है, और वो यही प्रैक्टिसेस को देख करके तो उन्होंने ये क्या होता था कि जो ना तो जर्म थ्योरी आई थी, बंदा ऑपरेशन कराने गया है गारंटी है मरेगा, क्योंकि इधर से बंदा करके आ रहा है, सुबह सुबह डेड बॉडी को खोल के आ रहा है, उसके हाथ में जर्म्स लग गए और जा कर के कर रहा है डिलीवरी, तो बच्चे मरे चले जा रहे हैं, औरत मरी चली जा रही है, क्योंकि बच्चा मतलब बच्चा पैदा करना, मैं मतलब ऑलमोस्ट चार पाँच में से तो एक लेडी जो है बच्चा पैदा करते हैं मरी जाती थी, और आपके बच्चे मतलब नेटैलिटी डेथ भी बहुत ज़्यादा हुआ करती थी। तो न तो जर्म थ्योरी थी, न तो ये आइडिया था कि किस तरीके से जो जो भी आइडिया हुआ करते थे, लोगों का ब्लड निकाल दिया करते थे, ब्लड लेटिंग कर दिया करते थे। लोगों को एनेस्थीसिया नहीं था, लोगों के जो ऑपरेशन होते थे बगैर एनेस्थीसिया के होते थे। भाई साहब सोच के देखो, बगैर एनेस्थीसिया के, ना तो लोकल ना तो जनरल, और डॉक्टर तो हैं, अब सर्जरी तो चल रही है तब भी। तो आ, के हाँ, तो उसको देख करके वो बोले भाई साहब तुम इतना ज़्यादा बर्बाद कर रहे हो तुम बंदे को। तो होम्योपैथी आई थी कि भाई हम हाँ, वो नहीं करेंगे, हम इतना प्रताड़ित नहीं करेंगे कम से कम उस व्यक्ति विशेष को। और वो चीज़ जो कि एक बार फिर लोगों ने बोला, जानकारी निकली ब्लड के बारे में, बहुत बहुत एक व्यक्ति का ब्लड दूसरे को लगाया, कभी लोग मर जाते थे, कभी काम चल जाता था। फिर धीरे धीरे ब्लड ग्रुप के बारे में लोगों को पता चला, अच्छा हाँ यार ब्लड ग्रुप भी तो हो सकता है, कितना सही चीज़ है। फिर धीरे धीरे जर्म्स के बारे में पता चला, पता चला अच्छा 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 जर्म्स होते हैं ये एक व्यक्ति से एंटीजन एंटीबॉडी के इंटरेक्शंस के बारे में, इम्यूनोलॉजी की स्थापना हुई, बेसिक इम्यूनोलॉजी का पता चला। और ये जो धीरे धीरे जो एक जनरलाइज्ड शब्द हुआ करता था गंदगी, वो धीरे धीरे बहुत ही स्पेसिफिक कि जी इनको सेप्टिसीमिया हो गया है, बड़ा स्पेसिफिक कि ब्लड के अंदर में ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के सेल सेल वॉल के सैकेराइड्स जो हैं वो उत्पात मचा रहे हैं। सटीक, इतना सटीक, और इसके इसका स्ट्रक्चर ऐसा है, इसके खिलाफ ये वाला अगर स्ट्रक्चर बॉडी में डाल दिया जाए, मतलब इस मॉलिक्यूल को इस कंसंट्रेशन में अगर दे दिया जाए तो ये व्यक्ति बच जाएगा। This is what modern medicine is. इतनी सटीक, इतनी सटीक जानकारी होना, और वही हुआ। और इसलिए वो जो शब्दावली थी वो चली गई मॉडर्न मेडिसिन के अंदर में से, लेकिन वो जो पैरेलल मेडिसिन हैं उसके अंदर में आ गई और वो आज तक अटकी पड़ी है। हाँ, वो लोग जोक थेरेपी के नाम पर भी कर देते हैं, वो लोग ब्लड थेरेपी के नाम पे भी कर देते हैं कि ब्लड लेटिंग थेरेपी के नाम पे भी कर देते हैं, लोग उसमें से पिन मार करके भी खून निकलवा देते हैं, लोग ब्लेड मार के भी खून निकलवा देते हैं, लोग जोंक लगा करके भी खून निकलवा। जोंक का बड़ा स्पेसिफिक केस है, लोग बोलेंगे अरे आपको क्या पता जोंक का इस्तेमाल, हाँ होता है, कितनी सारी दवाइयाँ हैं जो हमने नेचर से ही बायो बायोमिमेटिक्स, बायोमिमिक नेचर के अंदर में जो चीज़ मिलती है उसको मिमिक कर करके कितने सारी चीज़ें हमने कपड़ा बनाया, हमने सर्जिकल टूल्स बनाए, हमने दवाइयाँ बनाई, उसके अंदर में से यहाँ पर भी है कि जिस तरीके से सांप का जहर है, सांप के जहर के अंदर में इतने सारे कंपोनेंट्स होते हैं, कोई बैक्टीरिया उसके उसके पास इतने सारे कंपोनेंट होते हैं, वो इस्तेमाल कर रहा था उसका किसके लिए, अपने आप को बचाने के लिए, सामने वाले को मारने के लिए। तो हमने देखा कि सांप का जहर जो है जब बंदे को लगता है तो उसका जो ब्लड प्रेशर है वो बढ़ जाता है, एकदम से बढ़ जाता है और बंदा हाई ब्लड प्रेशर की वजह से मर जाता है। तो बोला अच्छा, तो ये मॉलिक्यूल निकाल लो इस बंदे में से, ये सांप में से, और उसको ज़रा थोड़ा सा आर एन डी करके, रिसर्च रिसर्च करके और बनाते हैं कि जिन लोगों को कम ब्लड प्रेशर होगा उनको दे दिया करेंगे, बहुत से कम अमाउंट में उनका ब्लड प्रेशर बढ़ जाया करेगा। बनाई है हमने दवाइयाँ ऐसे ही। उसी तरीके से जो क्लॉट्स होते थे, भाई बंदे को इंजरी हुई है, एक्सीडेंट हुआ है और क्लॉट बन गए हैं बड़े तगड़े तगड़े से, मतलब ब्लड के ही, और वो नहीं हो पा रहा। अब यहाँ पर जोंक डाली गई, उसके लार में क्या होता था, क्योंकि मच्छर हो जोंक हो, ये जब सामने से सामने वाले बंदे का जब खून चूसते हैं तो उनको पहले क्या डालना पड़ता है, पहले उनको एंटीकोएगुलेंट डालना पड़ता है कि भैया कम से कम पता चला मच्छर ने डाली अपनी चोंच, <laughs> ठीक है, प्रोबोसिस बोलते हैं वैसे उसे, बट आसान भाषा में कि अपनी चोंच डाली और वहीं पकड़ा गया, <laughs> जम गया वो अंदर ही। उसी तरीके से जोंक जो है वो चिपक गई, तो वो नहीं चाहेंगे ना, तो क्या बेहतर रहेगा उनके लिए कि वो उनके पास अगर एंटीकोएगुलेंट्स वगैरह हो तो वहाँ पर वो हेल्प करता था। मॉडर्न मेडिसिन ने जहाँ पर उसका इस्तेमाल करना चाहा किया, उसका स्पेसिफिक रीज़न था, ऐसे हवा में नहीं कर रहे हैं। और लेकिन फिर वही है कि सच के पास वाला झूठ जो है वो कंपैरेटिवली ज़्यादा ख़तरनाक होता है। ओके, तो ये बेसिक डिस्कशन आज रहा था। प्लीज़ यार bioshala का ऐप है वो ज़रा डाउनलोड करें और वीडियोस मिलते रहें, मिलती रहें तो आप भेजते रहिएगा हर जगह जहाँ पर भी, आप तो पता ही है, इंस्टाग्राम पे भेज दो, यूट्यूब पे भेज दो, चाहे एप्लीकेशन में भेज दो। और बतियाना हो तो फिर एप्लीकेशन डाउनलोड करें, वहाँ पर डायरेक्ट चैट का ऑप्शन भी है। आप अगली बार तक के लिए अपना ख्याल रखें। Bye bye.